दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel fish farming पर। जैसा कि आप लोग थंबनेल देख करके इस वीडियो को क्लिक किए होंगे वीडियो देखने के लिए, आपको पता चल गया होगा कि कौन सा टॉपिक है। तो आपने सही समझा, ग्रास कार्प मछली। और ग्रास कार्प मछली की संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में नहीं देंगे, क्योंकि बहुत सारा वीडियो इस तरह का बन गया है। हम सिर्फ बताएंगे कि यह मछली जो ग्रास कार्प मछली है, मार्केटेबल साइज कितने दिनों में हो जाती है। तो वीडियो पर बने रहें, संपूर्ण वीडियो देखें। तीन चार पाँच छः पॉइंट हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने का प्रयास करते हैं। जब संपूर्ण वीडियो देखेंगे तो समझ में आएगा और उस तरह से आप काम करेंगे अपने ग्रास कार्प मछलियों के बढ़वार लेने के लिए। तो बहुत कम समय में मछली आपकी ग्रोथ कर जाएगी ग्रास कार्प मछली। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर अच्छा लगेगा तो लाइक करेंगे और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि टॉपिक है दोस्तों, ग्रास कार्प कितने दिनों में मार्केटेबल साइज हो जाती है। बहुत सारे लोगों का कमेंट यह भी रहता है कि मार्केटेबल साइज क्या होता है। तो उसका जवाब है कि मार्केटेबल साइज वह साइज है जिस समय आप अपने मछलियों के तालाब से हार्वेस्ट करके सेल करते हैं, यानी मछलियों को बेचने के लिए जब हार्वेस्टिंग कराते हैं, जाल चलवाते हैं अपने तालाब में और जब बेचते हैं, उसी को हम मार्केटेबल साइज कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जब आपका मछली एक के जी का हो जाता है उसको हम मार्केटेबल साइज कहते हैं। तो यह ग्रास कार्प मछली जैसा कि टॉपिक है, एक के जी कितने दिनों में हो जाती है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग पालन कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग बड़े ही बेहतर ढंग से machli_palan करते हैं, चाहे वह आईएमसी का पालन हो या विदेशी कार्प का पालन हो या किसी भी तरह की मछली का पालन हो। तो आपको कुछ चीज़ों पर यह डिपेंड करता है। जैसे यह डिपेंड करता है कि तालाब आपका कितना बड़ा है, उस पर डिपेंड करता है कि कितने दिनों में एक के जी साइज़ का आपकी मछलियाँ हो जाएंगी। दूसरा, सीड कितना स्टॉक किया है आपने, कितने बड़े तालाब में कितना सीड स्टॉक किया है, इस पर भी डिपेंड करता है, इस पर भी निर्भर करता है कि कितने दिनों में आपकी मछलियाँ मार्केटेबल साइज हो जाएंगी, यानी एक के जी के साइज में हो जाएंगी। तीसरा डिपेंड करता है कि आपके तालाब का पानी किस तरह का है, पानी की क्वालिटी किस तरह का है, उसमें प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन है या नहीं, अमोनिया तो नहीं बढ़ गया है, पीएच तो नहीं बढ़ा हुआ है, सारी चीज़ बैलेंस है या नहीं, इस पर भी डिपेंड करता है। दूसरा, ग्रास कार्प मछली का पालन करते हैं तो आप उसको भोजन में क्या देते हैं, इस पर भी डिपेंड करता है कि कितने दिनों में मार्केटेबल साइज हो जाएगी। चौथा जो पॉइंट है वह है सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट कि आपने किस साइज का सीड स्टॉक किया है अपने तालाब में। यह बहुत बड़ा फैक्टर है, किस साइज का सीड स्टॉक कर दिया है अपने तालाब में। तो चलिए सारे पॉइंट के बारे में हम थोड़ा बहुत चर्चा कर लेते हैं। जैसे पहला पॉइंट था कि सीड कितना स्टॉक किया है और तालाब कितना बड़ा है। तो कोई भी आईएमसी का पालन अगर अपने तालाब में करते हैं या विदेशी कार्प का पालन करते हैं तो आपको कम से कम एक एकड़ एरिए का तालाब होना नितांत आवश्यक है। बहुत ज़रूरी है कि वह तालाब एक एकड़ से छोटा नहीं हो। ऐसे बहुत सारे लोग हाफ एकड़ में भी पालन कर लेते हैं, उससे भी छोटे तालाब में पालन कर लेते हैं, लेकिन कम ग्रोथ होता है, उसमें मार्केटेबल साइज होने में ज़्यादा वक्त लग जाता है। अब हम बात करते हैं कि सीड कितना स्टॉक किया है। ऐसा तो नहीं किया है कि एक एकड़ का तालाब है तो आपने पंद्रह हज़ार सीड स्टॉक कर दिए हैं। अगर पंद्रह हज़ार स्टॉक कर दिए हैं तो तीन साल लगेंगे मार्केटेबल साइज होने में। तीसरा डिपेंड करता है कि तालाब के पानी कैसा हो। तो जैसा कि हम बताएं, आपको महीने में एक बार आपके तालाब में पानी की जांच कराना पड़ेगा। जैसे हम एक वीडियो बनाए हुए थे कि आपको अपने तालाब पर, अपने फार्म पर क्या सब होना ज़रूरी है, जिसमें था कि पानी टेस्टिंग मशीन होना बहुत ही ज़रूरी है। सफल machli_palan अगर आप करते हैं, अगर आप सफल मछली पालक बनना चाहते हैं तो पानी टेस्टिंग किट आपके तालाब पर होना ज़रूरी है। कम से कम महीने में एक बार तो आपको पानी टेस्ट करना ही पड़ेगा। अमोनिया का लेवल क्या है, पीएच का लेवल क्या है, आपके तालाब में ऑक्सीजन की लेवल क्या है, सारी चीज़ों को आपको जांचना पड़ेगा और मेंटेन करना पड़ेगा। इस पर भी डिपेंड करता है कि आपका ग्रास कार्प मछली कितने दिनों में एक KG size की हो जाती है। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट पर, वह है भोजन। आप अपने ग्रास कार्प मछली को क्या भोजन देते हैं, किस तरह का भोजन देते हैं। हम ये नहीं कहते हैं बहुत महंगा भोजन दीजिए। ग्रास कार्प machli पालना बहुत सस्ता चीज़ है, बहुत कम खर्च में हम लोग इसका पालन करते हैं। जैसे बहुत सारे वीडियो आप देखे होंगे, मेरा भी वीडियो देखे होंगे, दूसरे लोगों का भी वीडियो देखे होंगे, जिसमें हम कहते हैं कि ग्रास कार्प को आप हरा चारा दे करके, बगैर लागत का चारा दे करके बहुत अच्छा ग्रोथ पा सकते हैं। जिसमें घास हो गया, केला का पत्ता हो गया, अनेक तरह का घास है जो हर सीजन में मिलता ही है। अपने ग्रास कार्प मछली को चारा के रूप में दीजिए और अच्छा ग्रोथ पाइए। और, और सबसे जो महत्वपूर्ण पॉइंट है मछलियों के ग्रोथ होने में, वह है दोस्तों सीड आपने किस साइज का, बच्चा किस साइज का डाले। ऐसा तो नहीं है कि आपका तालाब एक एकड़ का है, आपने सीड भी पाँच हज़ार ही स्टॉक किया है, बहुत अच्छा भोजन भी दे रहे हैं, पानी भी मेंटेन करके रख रहे हैं, लेकिन सीड का जो साइज है वह आपने स्पॉन डाल दिया है या फ्राई डाल दिया है तो जल्दी ग्रोथ नहीं करेगा दोस्तों। उसके लिए है कि जब आप सौ ग्राम का स्टंटेड सीड डालते हैं अपने तालाब में, एक एकड़ के तालाब में पाँच हज़ार सीड डालते हैं और स्टंटेड डालते हैं, तब जाकर के यह छः से सात महीने में आपका मार्केटेबल साइज पकड़ लेती है मछलियाँ। तो इन सारी चीज़ों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर छः महीने में, सात महीने में एक KG size करना है आपको, तो आपको सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वह है सीड का साइज, यानी बच्चे जो डाल रहे हैं, बीज जो डाल रहे हैं अपने तालाब में, वह सौ ग्राम के आसपास का डालें और छः महीने में आप मार्केटेबल साइज प्राप्त कर लें दोस्तों। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।